प्रदेश बर में चल रहे लंपी वाइरस को लेकर आम पसुपालक जहां चिन्तित हैं वहीं आसपूर उप्खंड अक्षेत्र के गोल गाओं में बीती रात को करीब पचास से अधिक गायों को हुआ ठीका करण आसपूर राजस्तान डुंगरपूर जिले के आसपूर उप्खंड में जहां एक और पूरे प्रदेश में गायों में लंपी वाइरस से गोवन्स की मोते हो रही है तो वहीं ऐसे में बीती रात को गोल गाओं में डबरावत निवास के सामने पचास से अधिक गायों को गोल गाओं के युवाव की मेदद से मेडिकल टीम के डॉक्तर गंस्याम कोली और परमार गोजर के द्वारा लंपी वाइरस का ठीका करण हुआ गोल गाओं के युवावने डबरावत गोल गगन हमावत गोल आनन डबरावत गोल प्रकास डबरावत गोल प्रकास गुनावत गोल राहूल शेवक गोल रजत जगावत गोल राहूल गुनावत गोल भावेश प्रशांत पराग विजय अमीत जैकुमार अर्विन आधी युवाओं की मदद से 50 से अधिक गायों को एककतरित किया फिर एक एक करके चरणमत तरीके से टिका करन कर उन्हें टेक लगाया गया इस पूरी टीम ने यह संदेश दिया कि गायों को इस गंबीर विमारी से बाहर निकालने के लिए यदि सभी गंवों में इस तरह से युवाओं आगे आते हैं और टिका करन होता है तो लंपी वाइरस से उस्वों की होने वाली मौत से निजात पाई जा सकती है अब हर अक्षेत्र में युवाओं कब आगे आते हैं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा आपके अपने ख्षेत्र की तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे News24 Public Voice चैनल को सब्सक्राइब करे और खबर को लाइक वशेर करे